नमस्कार मित्रों, मैं Mukesh Kumar ABS rising institute और वैल्यूबल ABS बाड़मेर से। तो मित्रों, आज हम एक ऐसे laptop का review करने वाले हैं जो ऑपरेट करने के साथ साथ कैरी करने में भी बहुत इजी है और एकदम स्लिम laptop है, बिजनेस क्लास का laptop है। lenovo की thinkpad series आपको पता ही है, मुझे बहुत पसंद है। जैसे ही आप laptop को ओपन करते हैं, ओपन करते ही सामने की ओर मॉडल नंबर इसका लिखा हुआ है। laptop अभी ऑन किया हुआ है, आप देख सकते हैं इस तरफ मॉडल नंबर लिखा हुआ है और मॉडल नंबर है T four two zero S, T चार सौ बीस एस, ये इसका मॉडल नंबर है। thinkpad series के बटन्स की तारीफ़ मैं पहले भी कर चुका हूँ। keypad बहुत इसका शानदार होता है और बहुत स्मूथ भी होता है और बहुत लॉन्ग लाइफ भी चलने वाला keypad होता है। फिंगर सेंसर यहाँ पर दिया हुआ है, देखिए दो स्पीकर्स यहाँ पर है, एक ट्रैक पॉइंट भी दिया हुआ है। इसके अलावा ऊपर की तरफ पावर बटन है, वॉल्यूम के कुछ बटन्स दिए हुए हैं एंड लेफ़्ट राइट के uh, इस सीरीज़ में दो दो बटन तो होते ही हैं, ऊपर की ओर भी होते हैं, नीचे की ओर भी लेफ़्ट राइट क्लिक के बटन होते हैं। इसके अलावा मित्रों बात करते हैं इसके प्रोसेसर की, तो इसको ऑन कर देते हैं एक बार और फिर मैं आपको इसका प्रोसेसर भी दिखा देता हूँ। देखिए हमेशा की तरह हम माई कंप्यूटर की प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें core i five second generation का प्रोसेसर है एंड फोर जी बी की रैम है। हार्ड डिस्क इसमें देखने के लिए हम हमेशा की तरह ही यहाँ राइट क्लिक करके और मैनेज में जाएंगे। कंप्यूटर मैनेजमेंट के अंदर से हम सेलेक्ट करेंगे डिस्क मैनेजमेंट को। देखिए कोई भी अगर ड्राइवर्स की हमको डिटेल देखनी होती है डिवाइस मैनेजर में हमको जाना होता है और नहीं तो फिर उसके सेकंड स्टेज पे आ, हमको डिस्क मैनेजमेंट पे क्लिक करना होता है। यहाँ पर दिखा रहा है 298 यानी कि तीन सौ बीस जी बी की इसमें हार्ड डिस्क है। मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको कि हार्ड डिस्क है, रैम है, ये चीज़ें हम चेंज कर सकते हैं या फिर इसको अपग्रेड करना बहुत आसान होता है। तो ये कोई मायने नहीं रखती है। फोर जी बी की हम एट जी बी भी कर सकते हैं, इसमें चाहें तो हम एस एस डी भी लगा सकते हैं, तो जो इसकी स्पीड है वो बहुत अच्छी हो जाती है, लगभग लगभग इसकी दुगनी भी कई बार हो जाती है। और हार्ड डिस्क भी अगर आप नॉर्मल हार्ड डिस्क भी इसको अपग्रेड करना चाहें तो भी आप इसमें कर सकते हैं। तो मित्रों टी चार सौ बीस का ये मॉडल है और इसके पोर्ट्स हम देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर एक यूएसबी पोर्ट दिया हुआ है एंड ये कार्ड का स्लॉट दिया हुआ है। यहाँ पर ही हेडसेट का भी ऑप्शन दिया हुआ है। सिंगल हेड सिंगल पिन हेडसेट आप लगा सकते हैं इसमें। आगे की तरफ पोर्ट तो नहीं है, लेकिन आगे की तरफ ये बटन है, जैसे ही हम प्रेस करेंगे तो ये लॉक खुल जाएगा और laptop को ओपन कर सकते हैं हम। इस तरह से ये वापस लॉक भी होगा। सेकंड साइड के अंदर आप देख सकते हैं वाईफाई का हार्ड बटन भी दिया हुआ है एंड प्लस में डीवीडी राइटर है। बैक साइड में काफ़ी सारी पोर्ट्स तो बैक साइड में दी हुई है इसमें। एक चार्जिंग पॉइंट दिया हुआ है, ये लैन पोर्ट दिया हुआ है, एक 3.0 का यूएसबी पोर्ट दिया हुआ है, 2.0 का यूएसबी पोर्ट दिया हुआ है, डिस्प्ले पोर्ट दिया हुआ है एंड वीजीए पोर्ट दिया हुआ है। तो मित्रों सबसे ख़ास बात इसकी ये है, बहुत स्लिम है, बहुत छोटा है, तो ये laptop कैरी करने में बहुत आसान है, लाइट वेट भी है और नॉर्मली जो बड़े या मोटे जो laptop आते हैं उनकी तुलना में ये काफ़ी लाइट वेट भी है। तो छोटे से बैग में भी आराम से इसको डाल करके और कहीं पर भी ले जाया जा सकता है। मित्रों कैसा लगा आपको आज के laptop का review कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। सब्सक्राइब ना किया हो चैनल को तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। वीडियोस देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।